असलाम लेकुम फ्रेंज आज मैं लेका रहा हूं होटल एस्टाइल बटर पनेट की रेस्पी यह बहुत ही टेस्टी और डिलिसेस बन के त्यार होती हैं और इसे हमने बहुत ही सिंपल तरीक से बनाया है इसे आपने अगर एक बर बना लिया न तो आप इसे ही बार बर बनाया पसंद करेंगे और होटल का खाना भूल जाएंगे क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनती है अगर आज की रेस्पी पसेंदे तो वीडियो के लाइक आप सब्सक्राइब कर दीजेगा तो चले सूरू करते हैं तो बटर पर इबनाने के लिए हम यहाँ पर तीन सो गराम बटर ल मिक्स करेंगे तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इसे हम स्याइट रख लेते हैं जब तक इसका हम असाला त्यार करते हैं तो इसके लिए हमने यहाँ पर दो रफली कटी भी टमाटर ले लिए हैं और चारी हरी मृष्ट ले लिए हैं अब एक मिक्सर जार ले लेंगे अब इसमें हम चुप्रक चुन को डाल देंगे लुखिर कंसे की अब उस dewम इसको बारिक पेश्ट बना लेंगे इसको यहां पर धेकि व महीँत्त है अ see और साथ ही डालेंगे एक चमच तील इससे ग्रेवी में साइनिंग भी आती है और ग्रेवी गारी भी होती है अब इसमें हम थोड़ा सा पाइन डालेंगे और इसके हम बारिक पेस्ट पाने लेगे तो इसे हमने बारिक पीस लिया है अब इसे हम साइड रख लेगे अब यहाँ पर हम gravy के लिए masala त्यार करेंगे तो एक चमच हम लेंगे धनिया पौडर एक चोटी चमच कास्मीरी ललमिच पौडर आधी चोटी चमच हल्दी पौडर आधी चोटी चमच जीरा पौडर और एक चोथाई चमच हम लेंगे काली मृष्का पौडर अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसे अच्छे से घोल लेंगे और इसे मिक्स करने के बाद थोरे देर के लिए हम साइड रख देंगे ताकि जो मसाले है अच्छे से फूल जाए इसे ना इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है अब गैस के उपर हम एक कराही रखेंगे इसमें हम डालेंगे दो चमच तेल और साथी डाल देंगे एक चमच बटर और यहां पर हमने लिया है साबत गरह मसाला चार हरील लियाची एक दाल चेनी का टूकरे दो लॉंग और दो तेच पत्ता और साथी डालेंगे आज ही चोटी चमच जीरा इसे थोड़ा सा हम फराई होने देंगे और यहां पर हमने ले लिया है दो मिनेट साज की बारिकटी प्याज इसे भी इसमें डाल देंगे अब इसे हम अच्छे से फराई करेंगे जब तक इसका गोल्डन कलर नहीं आ जाता तो यहां पर देखिए यह अच्छे से फराई हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे एक चमच अध्रक लसं का पेस्ट और इसे भी अच्छे से फराई कर लेंगे इसमें तो इसे हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है अब इसमें हम टमाटर का पेस्ट आइड करेंगे जो हम पहले से पीसके रखे थे और इसे हमें अच्छे से फ़राई कर लेना है जब तक कि इसका तेल सेप्रेट नहीं हो जाता और इसका टमाटर का जो कच्च पने ओ निकल नहीं जाता तो यहां पर देखिए, आपको तेल दिखाई दे रहा होगा, तेल अच्छे से से शिप्टेट हो गया है, यानि कि टमाटर अच्छी से भून गया है, तो अब यहां पर हम एट करेंगे, जो हम मसाला को पानी में भींगो करें थे थे ना, वो मसाला एट कर देंगे, देखिए यह मसाला भी अच्छी तरह से फूल गिया है और मसाले को डालके इसे भी हमें अच्छे से फ़राई कर लेना है इसे हम धक के फ़राई करेंगे बिच बिच में धकन खोलके चलाते रहेंगे यह देखिए इस तरह से तो जब तक हमारा मसाला फ़राई हो रहा है तब तक हम दू और यहां पर देखें हमने पनीट लिलिया है जिसे हमने मसाले के सांथ मिक्स करके रखे थे आप इसके उपर हम डाल देंगे और इसे हम फ्राई कर लेंगे तो इसे हमें लाइट फ्राई करना है ज्याद़ डार्क नहीं करना है तो जब तक ये फ्राई हो रहा है तब तक हम मसाला चेक कर लेते हैं ये दिखिए मसाला भी अच्छी तरह से भून चुका है ये दिखिए अब इसमें हम डालेंगे काजू का पेस्ट अब इसे डालके हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे कम से कम इसे हम एक से देश मुने तक भून लेंगे इसके छीटे उठते हैं इसलिए हम ढखके भूनेंगे और यहां देखिए यहां चेक कर लेते हैं तो यह भी अच्छे से फ्राइग हो चुका है यह देखिए कितने अच्छा कलर आया है तब हम गैस का फिलम बन कर लेते हैं और यहां पर हम आजाते हैं मासाले के पास तो मासाले भी दिखिए यह भी अच्छे से भून चुका है तो अब यहां पर हम टेस्ट कॉकरी नमक डालेंगे और साथी डालेंगे एक छोटी चमच कसूरी मेथी जिसे हमने रोष्ट कर लिये थे और इसे हम हाथों से करस कर लिये थे आप इसमें हम पनी रैट कर देंगे आप इसमें हम डालेंगे दो से तीन चमच किरीम आप घर का भी मलाई यूज़ कर सकते हैं जो दूद के उपर मलाई आती है न बस उसे आप ले लिजिए और इसे अच्छे से फेट लिजिए या मिक्सर जर्मे डाल के उसे आप पिस लिजिए अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे तो यहां पर देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है आप इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चमच गरम मसाला पौडर और इसे भी डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसे हम दो मिनट तक और इसे पका लेंगे तो यहाँ पर देखिए दो मिनिट हो चुका है बटर पनीर बन के रेडी हो चुका है आप इसके उपर हम बारी कटे भी हरदेनिया डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसका जो फिलेबर है अंदर तक चला जाए तो देखिए हमने इससे भी अच्छे से मिक्स कर लिया है देखके हैं कितनी टैंप्टिंग लग रही है अब हम घैस का फिलेम बन करते हैं और चले हैं हम गर्म गर्म सर्वर करते है तो यह लिजए होटल करते हूं कि आज की रेश्पी आपको पसंद आई होगी रेश्पी पसंद आई तो वीडियो का लाइक करें अपने फैमिली फ्रेंस में भी सेयर करें और हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले